नमस्कार दोस्तों, जैसे आपको पता है कि SSC MTS का परीक्षा लगातार चले जा रहे हैं, तो आज है सात अक्टूबर और सात अक्टूबर का परीक्षा जो है फ़र्स्ट शिफ्ट का ख़त्म हो चुका है और सभी विद्यार्थियों से क्वेश्चन हमने कलेक्ट कर लिए हैं। तो चलिए दोस्तों, इन सारे क्वेश्चन को आपको हम दिखाते हैं और बताते हैं। दोस्तों आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपने हंड्रेड में से कितने आउट किए, यानी कितने बना के आए, ये ज़रूर आप हमें कमेंट करके बताइएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पूछे गए सभी प्रश्नों के उत्तर आज की इस वीडियो में हम देने वाले हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आज सात अक्टूबर है, फ़र्स्ट शिफ्ट का परीक्षा खत्म हो चुका है और सारे क्वेश्चन हमारे पास कलेक्ट हो चुके हैं। तो दोस्तों सबसे पहले इसका एनालिसिस करेंगे कि किस प्रकार से क्वेश्चन आज का जो सेक्शन में भारी पूछा गया था, आसान पूछा गया था, किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया था। आइए इसके बारे में हम लोग समझते हैं। सबसे पहले सभी विद्यार्थियों से जो है बात करने के बाद ये आकलन निकला है दोस्तों कि इंग्लिश लैंग्वेज में इजी टू मॉडरेट में क्वेश्चन पूछा गया था, जिसमें से विद्यार्थी इक्कीस से बाईस क्वेश्चन लगभग बना के आए हैं। न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड में इजी टू मॉडरेट में पूछा गया था, सोलह से सत्रह क्वेश्चन बना के आए। जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग में इजी मेथड में पूछा गया था, बाईस से तेईस क्वेश्चन सॉल्व करके आए। और जनरल अवेयरनेस के बारे में बात करेंगे तो इंग्लिश इजी टू मॉडरेट में पूछा गया था, सत्रह से अट्ठारह क्वेश्चन सभी विद्यार्थी बना के आए। आप कौन से सब्जेक्ट में कितने क्वेश्चन बनाए आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसके अलावा टोटल कितने क्वेश्चन बनाए ये जरूर बताइएगा। यानी कि मैक्सिमम विद्यार्थी पचहत्तर बना बता रहे हैं तो मैक्सिमम विद्यार्थी अस्सी भी बता रहे हैं, यानी पचहत्तर से अस्सी बता रहे हैं। आप कितने सॉल्व किए हैं दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं। जैसे कि देख पा रहे हैं दोस्तों, पहला क्वेश्चन आ चुका हमारे स्क्रीन पर। जैसे कि देख पा रहे हैं, सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, इलाहाबाद इलाहाबाद बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इलाहाबाद इलाहाबाद बैंक का मुख्यालय कोलकाता में। कहाँ है दोस्तों? कोलकाता में। इसका सही आंसर होता है कोलकाता में। आइए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर रुख करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर आ चुके हैं, जैसे कि देख पा रहे हैं। अगली क्वेश्चन पूछेंगे तो दोस्तों, देना बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो देना बैंक का मुख्यालय मुंबई में। दोस्तों मुख्यालय से रिलेटेड बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो आप जाइए और मुख्यालय वाला सारे के सारे क्वेश्चन अच्छी तरीके से रीड कर लीजिए। भूटान भूटान आंदोलन के मुख्य नेता कौन थे? तो बताना चाहेंगे विनोबा भावे। कौन थे? विनोबा भावे, ध्यान रखिएगा। अगला है मेगास्थनीज किसके दरबार में आया था? तो यह आया था दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। किसके? चंद्रगुप्त मौर्य। अगला क्वेश्चन पूछा गया था स्वामी विवेकानंद जी के गुरु कौन थे? तो स्वामी विवेकानंद गुरु के जी के गुरु जो थे वो स्वामी रामकृष्णन थे। कौन थे? स्वामी रामकृष्णन। अगली क्वेश्चन पूछा गया तो उन्नीस सौ सैंतालीस में कानून के सलाहकार कौन थे? आप बी आर अंबेडकर थे। बी आर अंबेडकर तक का दोस्तों यदि आप फुल फॉर्म जानते तो कमेंट करके आप जरूर बताइएगा इसका फुल फॉर्म क्या होगा। अगली क्वेश्चन पूछा गया था, राष्ट्रगान को हिंदी रूप में कब अपनाया गया है? तो यह अपनाया गया था दोस्तों 24/1/1950 को। और यह जो है राष्ट्रगान किसके द्वारा लिखा गया था? रविन्द्रनाथ टैगोर। ध्यान रखिए यह भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अगली क्वेश्चन जो पूछे गए थे दोस्तों, अरुंधति रॉय, रॉय को कौन सा पुरस्कार मिल चुका है? तो बताना चाहेंगे अरुंधति रॉय को जो है मैन बुक, मैन बुकर पुरस्कार मिला है, गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स, यानी 1947 में यह पुरस्कार उन्हें प्राप्त हुआ। हमारी अगली क्वेश्चन है, कौन सा एक संवैधानिक निकाय नहीं है? तो नीति आयोग जो होता है वो संवैधानिक निकाय के अंतर्गत नहीं आते हैं। अगली क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रीय जनसंख्या आयोग का चेयरमैन कौन होता है? तो बताना चाहेंगे राष्ट्रीय जनसंख्या आयोग का जो चेयरमैन होता है वो प्रधानमंत्री को कहलाया जाता है। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, राष्ट्रगान को हिंदी में अनुवाद कब किया गया है? तो बताना चाहेंगे यह अनुवाद 24 जनवरी 1950 को अनुवाद किया गया था। अगली क्वेश्चन है, रूम ऑफ द रूफ पुस्तक किसने लिखी है? तो ये लिखी है रस्किन, रस्किन बॉन्ड में, याद रखिएगा। अगली क्वेश्चन पूछी गई है, विवेकानंद के गुरु का नाम क्या है? तो इसका सही आंसर होगा रामकृष्ण परमहंस, रामकृष्ण परमहंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चारबाग किसके समय की वास्तुकला का उदाहरण है? तो यह है दोस्तों अकबर के समय का। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, अंडमान निकोबार का उच्च न्यायालय किस क्षेत्र में आता है? तो यह आता है दोस्तों कोलकाता उच्च न्यायालय, कोलकाता उच्च न्यायालय। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक करना और शेयर करने के लिए कभी भी नहीं ना भूलना। और कल भी और आने वाले शिफ्ट में क्वेश्चन को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को पुश करिए, जुड़ जाइए आने वाला हर प्रकार का वीडियो देखने के लिए। दोस्तों हमारे मैक्सिमम स्टूडेंट जो है वो बिना सब्सक्राइब किए हुए देखते हैं, तो आप कृपया करके सब्सक्राइब करिए दोस्तों, आपके लिए फ़ायदा होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं और आपको बढ़ते हैं। अगली क्वेश्चन पूछेगी है, पूछेगी नील दर्पण पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके जो दर्पण के पुस्तक के लेखक है दीनबंधु मित्र। कौन है? दीनबंधु मित्र। हमारी अगली क्वेश्चन है, प्रसाद योजना कौन सा मंत्रालय चला रहा है? तो यह चलाया जा रहा है पर्यटन मंत्रालय, पर्यटन मंत्रालय। तो ये थे दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, फिर से हम लाएंगे नेक्स्ट शिफ्ट के लिए, तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत करते हैं धन्यवाद। Thanks for watching.